आज मैं बिर्यानी बना रही हूं और बिर्यानी हम घर के मसाले से बनाते हैं और बहुत ही लजीज बनती है इसको जुरूर ट्राइक करें और अपने घरवालों को अपने दोस्तों को खिलाएं जिंजर गालिक को इसना ग्राइं कर लें जिंजर गालिक पेस्ट गोष्ट या चिकन जो भी आप जूस करें उसको अद्रक लसन की पेस्ट के साथ ही डाल रहें और उसको अच्छी तरह मिक्स करें बूल लें ताके गोष्ट की स्मेल खतम हो जाए, कच्छा पन थोड़ा सा खतम हो जाए Cover and let it cook Add all the masala, mix and add water पानी डालें उपर से और इसको cover कर दें और पकने दें थोड़ी देर साबद गर्म मसाले को हम boil करके डालते हैं क्योंके we don't want it to come in our mouth हमें नहीं चाहिए कि हमारे मूं में आए अगर आपको चाहिए तो आप बेशक्स इस तरह ही डाल दें मैं इसको boil करके वह पानी डालूंगी ऊपर से पानी डालके हमने इसको boil करके इसको अब अच्छी तरह इसका रस निकल आए फिर हम इसको यूज कर लेंगे बिर्यानी के लिए और चान लेंगे इसे हम आपका जो गोश्ट भुन रहा है उसका मसाला भुनता रहे गोश्ट गलता रहे साथ-साथ, मैंने थोड़ा पानी और डाला है ताकि इए अब उसमें गलता रहे, उसको अब अब उसको पकने देड़े, तेमाटर को हमने गरम पानी में बॉil किया, वन मिनिट के लिए और फि कच्छिलका उतार लिया और इनको हमने काट लिया है पील करके दो मग चावल ले रही हूं इनको अब हमने दोना है और भिगोना है यह बॉयल हो रहा है इस वक्त टमाटर अब मैं डाल रही हूं और इसको कवर कर दें ताके टमाटर अची तरह गल जाए हलके हाथ से इनको चार पांच दफा अची तरह दो ले हलके हाथ से ताके टूटे ना चावल करें टमाटरों को इस आर मसाला बॉयलेंग यह मसाला हम पानी में डालेंगे और इसको बॉयल करें रखेंगे बाद में इसमें से यह चीजें आप जीरा तो नहीं लेकिन तेजपत्ता और स्टार अनीस आप निकाल सकते हैं बादे खताई और पानी में ताके खुश्पु आप लेवर आजात बाद में जो मोटी चीजें आपको नहीं चाहिए आप निकाल सकते हैं अब दही डालके इसको कठा भून लेते हैं अब इसको हम कवर कर देते हैं और इसको बस पकने रख दें उदर पानी बॉल हो रहा है हमारा चावलों वाला पानी बॉल हो रहा है इतर गोष्ट कल रहा है अब इसमें हम जो पानी हमने मसाले का बॉल किया था वो डाल देंगे यह पानी बॉइल हुआ हुआ है इसको हम इसमें छान के बस आपको किसी क्यूब की जरूरत नहीं है आपको किसी मसाले की जरूरत नहीं है आप घर में मसाला बनाएं और इतना जबरदस देखें यह पानी बॉइल हो गया है इसमें हमने जो जीरा और तेज पता और यह दिखें इस सारा निकाल लें जो भी निकल सकता है निकाल लें बाकी रहने दें जीरे की खेर है मोटी मोटी चीज़े निकाल लें यही पानी हम चाबलों के लिए इस्तमाल करेंगे kingdom ठाय één ओ 3 अबलेबल स्थ नमक अय अढ़िन 1 अ अबलेस्पोन अषल अबलेस्पोन आवटर एंधर इndन अबलेस्थ ganzenदेबर इन के स्थ 70% हो जाएं चावल, तो बस मीट एड़ करने का मसाला और गोर्ट एड़ करने का टाइम आ गया पानी आप निकाल लें कि धमी बarक हो इक है आप माईय बाम चाल सह लेक है तो एज सहाा जया आ यातल पर लेन का टा सुनके पोर्ड़ competitive अन भाने कि कि उते हैं, तो लेका ख़़ जढ टिए समी आपाराम झाल ढार पाने का मलाऻा लेकाश काॉवी शर और शा में आप़ करने का बाहा है झाल झाल आखिर में थोड़ से चावल बचा के जो मसाला देकची में रह गया उसको अची तरह मिक्स कर लें और उपर डाल दें उपर डाल के इसको अची तरह पहला लें बिलाने के बाद यह लेमन है लेमन का जूस निकाला है एक लेमन का एक निम्बू का यह पुदीना उपर से नीचे तवा रखा हुआ है उसके नीचे तवा रखे उसके उपर देकची और उसको कवर कर दिया अब यह दम लगेगा इसको 30 मिनिट इसको दम लगेगा बिलकुल आग पे तवे के उपर तो आप लोग भी जुरूर ट्राइ करें बहुत लजीज है और बहुत लोगों को पसंद आती है उपर थोड़ा सा प्राइ किया हुआ प्यास डाल दें बहुत ही मज़ेदार है जरूर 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 ट्राइक करें और अपने घरवालों को के लाएं झांगी जरूर झांगी